जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है झिलमिल और आज का हमारा sociology का टॉपिक है बोगार्डस सोशल डिस्टेंस स्केल के बारे में। आज के वीडियो में हम लोग बोगार्डस सोशल डिस्टेंस स्केल के बारे में पढ़ेंगे और अपने नेक्स्ट वीडियो में लिकर्ट स्केल के बारे में डिस्कस करेंगे। आज का हमारा मेंस का सवाल है write short notes on Bogardus social distancing scale. जैसे कि अभी ट्रेंड में चल रहा है और अमित जी बोल रहे हैं कि दो गज की दूरी है बहुत ज़्यादा ज़रूरी, तो social distancing के बारे में आजकल सभी को पता है, तो ये भी social distancing स्केल के बारे में ही है, तो इसीलिए ये हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसको एक सिंपलिस्टिक वे में समझते हैं। ये नोबिता है, इसको किसी ने पूछा कि क्या तुम मानसुजाका मैम को जानते हो, तो ऐसे ही फ्लेक्स करने के लिए इसने बोला हाँ मेरे दूर के रिश्तेदार हैं मानसुजाका मैम और मेरे चाचा के मामा के लड़के के, अ, है मानसुजाका मैम। आपके साथ भी ऐसा होता होगा, कभी कोई सेलिब्रिटी आपके बहुत दूर दूर के रिश्तेदार हैं तो फ्लेक्सिंग करने के लिए अपने दोस्तों के सामने आप ऐसे बोलते हो अरे वो तो मेरे बहुत दूर के रिश्तेदार हैं, इसके उसके फलाना ढिमका इसका जो है, अ, ये इसके रिश्तेदार हैं। तो बोगार्डस स्केल जो है वो बेसिकली ये मेज़र करेगा कि वो कितने दूर का रिश्तेदार है या कितना दूर का आपका उनके साथ कनेक्शन है। इस रिश्ते को मेज़र करने के लिए एक स्केल बनाया गया है जिसका नाम है बोगार्डस स्केल। अगर अपन बोले तो एक कम्युनिटी या एक स्पेसिफिक सोसाइटी दूसरे सोसाइटी के साथ किस तरह से क्लोज आ सकती है, सोसाइटी या फिर सोसाइटी के लेवल पे किस तरह से वो उसके साथ घुल मिल सकती है। आ, अगर आप आपका मान लीजिए ट्रांसफ़र हो जाता है तो आप दूसरे सिटी में दूसरे लोगों के साथ किस तरह से घुल मिल सकते हैं, उसी चीज़ को पैरामीटर्स को मेज़र करने के लिए बोगार्डस स्केल जो है वो बनाया गया है। इसको डिटेल में हम लोग आगे की स्लाइड्स में डिटेल में डिस्कस करेंगे। So Bogardus social distance scale is defined as the scale that measures varying degree of closeness of people towards other members of diverse social, ethnic or racial groups. For example, आप एक तरफ देख लीजिए, अ, मुंबई का एग्जाम्पल लेते हैं, एक तरफ देखते हैं अंटीला जो अंबानी का मेंशन है, एक तरफ है अंटीला में रहने वाले सोफिस्टिकेटेड लोग। I am not talking about the worker class, I am talking about जो रहते हैं वहाँ पे, अ, the you know royal class, sophisticated लोग, अंबानी टाइप लोग। एंड दूसरे तरफ जो स्लम एरिया में है मुंबई में, आप लोग क-, कभी अगर मुंबई साइड गए हो तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्लम्स है।
जस्ट सेक तो एक तरफ अपने को देखने को मिलता है अंटीला। अंटीला के जो सोफिस्टिकेटेड लोग हैं वो, और दूसरी तरफ स्लम्स में रहने वाले लोग। They are not sophisticated at all एक तरफ रिच और दूसरी तरफ पोर तो ये बोगार्डो स्केल जो है, इनके बीच का एक social distancing है सोशल डिस्टेंस है कि उनके बीच में एक सीमा, एक रेखा है और इसी सीमा रेखा को मीज़र करता है बोगार्डो स्केल की। इस, ये तरह के लोग, इस लोगों के साथ, इस तरह के लोगों के साथ किस तरह से घुल मिल सकते हैं या इन दोनों में किस तरह का रिलेशन हो सकता है। फ्यूचर में अगर ऐसे यहाँ के बंदे को यहाँ के बंदे से प्यार हो गया तो शादी हो सकती है या नहीं, रह सकते हैं या नहीं। तो इन्हीं सारे पैरामीटर्स को मीज़र करता है बोगार्डो स्केल। अब बात करते हैं थोड़ा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से कि इसको डेवलप किसने किया था। फ़ोन पे बात करते करते ये जो एमोरी बोगार्डस है, इन्होंने 1924 में सोचा कि कुछ ऐसा काम करते हैं कि मरने के बाद भी लोग मुझे याद रखें। तो उन्होंने डेवलप किया ये social distancing स्केल और इसको अपने नाम पर रखा। ये है एमोरी बोगार्डस जिन्होंने डेवलप किया था बोगार्डस स्केल। इस नाम को याद रखिएगा। And now the nation wants to know part. तो बोगार्डस स्केल क्या है? देखिए, ये स्केल एक ऐसा स्केल तो नहीं है जैसे हम लोग मेज़र करते हैं ना, one into one centimetre, two centimetre. आप क्लोजनेस को कैसे मेज़र करोगे कि ये इससे कि कैसे घुल मिल रहा है, एक सेंटीमीटर घुल रहा है, दो सेंटीमीटर घुल रहा है, इस तरह से आप मेज़र नहीं कर सकते हो। तो मेज़र करने के लिए जो है कुछ डेफिनाइट पैरामीटर्स हैं। वो क्या पैरामीटर्स है? मान लीजिए आपने एग्जाम्पल लिया एक तरफ अंटीला का, दूसरी तरफ स्लम्स का। तो यहाँ पे अंटीला के लोगों को, यहाँ पे अंटीला के जो लोग हैं उनको पूछा जाता है, the respondents यहाँ पे लेते हैं फॉर एग्जांपल, अंटीला के लोगों को पूछा जाता है क्वेश्चंस, जैसे कि अर्नब गोस्वामी टाइप लोग जो है the nation wants to know, इस तरह के क्वेश्चंस उनसे पूछे जाते हैं कि बताइए मोहतरमा, नेशन वांट्स टू नो, सवालों के जवाब दीजिए। कुछ डेफिनाइट, कुछ प्री सेट ऑफ क्वेश्चंस जो है वो लिखे जाते हैं और वो इनको पूछा जाता है। वो क्वेश्चंस क्या होता है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। और उन क्वेश्चंस के जवाब हर एक इंडिविजुअल से लिया जाता है, इस ग्रुप के हर एक इंडिविजुअल से लिया जाता है और रेटिंग्स ली जाती है। फॉर एग्जांपल इनसे पूछा जाता है क्या आप स्लम वाले लोगों से शादी करोगे अगर आपको शादी करने का ऑफ़र आया, या फिर आप क्या इस एरिया में काम करना पसंद करोगे कभी अगर आपको काम करने का ऑफ़र आया। तो अगर ये वाली बंदी जो है वो जवाब को रेटिंग पे डिनोट करती है, क्या आप उनसे शादी करोगे, तो अगर उन्होंने दिया फाइव आउट ऑफ फाइव तो उस रेटिंग के बेसिस पे एक टोटल चार्ट जो है, मार्क्स का चार्ट बनता है और उसी के हिसाब से इंडिकेशंस बनता है कि किस तरह से बनाया जाता है Bogardus scale. The Bogardus social distance scale is set up as a series of questions that ask an individual or a respondent their feelings or the closest degree of intimacy towards a member of group in question. तो जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पे क्वेश्चंस पूछा जाता है, इस केस में अपने को पूछा गया अंटीला के लोगों को पूछा गया about this slum area. Vice versa भी होता है, कभी-कभी स्लम एरिया के लोगों को पूछा जाता है कि अगर आपको अंटीला में वर्क करने का मौका मिला तो क्या आप करोगे, तो वाइस वर्सा जो है वो काफ़ी कम होता है। और मैं ये नहीं बोलती हूँ कि rich versus poor society में ही होता है, डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स जो होती है, डिफरेंट कल्चर्स जो होते हैं उसके ऊपर भी, फॉर एग्जांपल मेरा असामीज़ कल्चर है, अगर मेरे को पंजाबी कल्चर के बारे में या फिर बंगाली कल्चर के बारे में पूछा गया कि क्या आप इस बंगाली ग्रुप में जाके रहना पसंद करोगे, क्या आप वहाँ पे काम करना पसंद करोगे, तो इस तरह से ओपिनियंस लिया जाता है क्वेश्चंस के बेसिस पे। A score of 1 is assigned to each option, asking the individual what the closest degree of intimacy is that he or she would be willing to admit a member of the group in question. The following is asked. तो यहाँ पे मान लीजिए मेरा ही एग्जाम्पल लेती हूँ, मैं आसाम की हूँ और मेरे को आ, मेरा ट्रांसफ़र हो गया है किधर किसी बंगाली एरिया में, बंगाली और असम तो सिमिलर ही है, किसी केरला केरला एरिया में, ना जहाँ जहाँ का ना मुझे लैंग्वेज पता है, ना मेरे को खाना खाने का कुछ पता है, ना मुझे लोग का कुछ पता है। तो वहाँ पे मेरे को पूछा गया वहाँ पे भेजने से पहले कि क्या तुम वहाँ पे काम करना, उस ऑफिस में काम करना पसंद करोगे, तो मेरा जवाब होगा आ, कि हाँ या ना में नहीं जवाब होता है। Give a rating one out of five, तो I give one not five, क्योंकि मैं नहीं करना चाहती हूँ, ना तो मेरे को उनको लैंग्वेज समझ में आएगा, ना तो मैं उनके मतलब सोसाइटी के साथ मुझे मैं घुल मिल ज़्यादा पाऊँगी, क्योंकि मेरी कम्युनिटी में मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है compare to that unknown community. तो मैं वन रेटिंग दूंगी और इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। क्वेश्चंस कुछ इस इस तरह के होते हैं। Would you be willing to have a member of this group as your neighbor? क्या तुम अपने नेबर के रूप में उस कम्युनिटी के मेंबर को रखना चाहते हो? अगर उस कम्युनिटी का मेंबर तुम्हारे नेबर में रहता है तो क्या तुम उसे एक्सेप्ट करोगे? ये भी एक क्वेश्चन होता है। तो आप उसमें क्या स्कोर दोगे? One out of five score होता है। अगर आप उसमें फाइव आउट ऑफ फाइव देते हो तो मतलब हाँ मैं एक्सेप्ट करूँगा, अगर नहीं वन या टू देते हो तो it it depends on the score list.
तो क्वेश्चंस कुछ इस प्रकार के होते हैं। Will you be willing to marry a member of the group? मान लीजिए दो ग्रुप ही देखते हैं, एक तो ग्रुप है ग्रुप ए, एक है ग्रुप बी। तो ग्रुप ए को पूछा जाता है ये सारे सवाल रिगार्डिंग टू ग्रुप बी कि सबसे पहला question, will you be willing to marry a member of the group? क्या आप उस मेंबर से शादी करना पसंद करोगे कभी? अगर ये क्वेश्चन पूछा गया अंटीला किसी के किसी सोफिस्टिकेटेड बंदे से regarding the group B which is which belongs to the slum kind of group, तो ये पूछा गया कि will you be able to marry a member of that group, तो वो रेटिंग देगा कि हाँ वन आउट ऑफ फाइव या one out of zero rating दो। तो वन मतलब पॉजिटिव, ज़ीरो मतलब नेगेटिव, हम नहीं मैरी करेंगे। Would you be willing to have a member of this group as your close personal friend? Marriage के बाद दूसरा इंडिकेशन आता है कि क्या तुम ऐसे मेंबर को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाना पसंद करोगे। तीसरा, will you be willing to have a member of this group as your neighbour? चौथा, will you be willing to have a member of this group as your colleague at work? क्या आप उस कम्युनिटी के लोगों के साथ अपना वर्क शेयर करना पसंद करोगे या आप अपना कलीग बना सकते हो या पार्टनर बना सकते हो? Would you be willing to have a member of this group as a citizen of your country? ये बहुत बड़ी बात बता दी। क्या आप अपने सिटीजन के रूप में, अपने सिटी कंट्री के सिटीजन के रूप में ऐसे लोगों को देखना पसंद करोगे? कुछ लोग जो हैं, इसको भी हम लोग आगे की स्लाइड में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे कुछ लोग जो है कुछ पर्टिकुलर सेक्शन को बहुत गलत तरीके से देखते हैं। फॉर एग्जांपल, आप लोगों ने इश्क मूवी देखी होगी, वहाँ पे जो स्टार्टिंग में जो बाप लोग होते हैं वो लोग बोलते हैं गरीबी तो एक बीमारी है और गरीब लोग जो होते हैं they are something like you know कीड़े मकोड़ा की तरह होते हैं, they should be eradicated from the world और eradicated from the country at least. तो इस तरह की सोच होती है कुछ लोगों की। तो ये सारी सोच को डिफाइन या डिनोट करने के लिए ये स्केल बहुत ज़्यादा काम करता है, क्योंकि इस त-, कौन सी तरह की लोगों की सोच इस तरह की है कि एक स्पेसिफिक आपकी इकोनॉमिक स्टेटस के बेसिस पे आपको जज करते हैं, आपकी कलर के बेसिस पे आपको जज करते हैं। अगर कोई किसी का रंग काला होता है that they should be eradicated, they can not be be a part of our country और सिटीज़न ऑफ इंडिया और what ever it is. कुछ लोग इस तरह से अगर जज करते हैं तो ये सब डिफाइन करने के लिए Bogardus Scale बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
Would you be willing to have a member of this group be excluded from asso- associating with your uh, country in any way? जैसे कि मैंने कहा, कुछ लोगों की मेंटालिटी बहुत ज़्यादा वियर्ड होती है। वो लोग ये सोचते हैं, फॉर एग्जांपल जो इश्क फिल्म है जिसमें अजय देवगन थे, आमिर खान थे, उसमें जो स्टार्टिंग में जो बाप का रोल प्ले किया था, उन्होंने बोलते थे कि हाँ गरीबी तो एक बीमारी है और गरीब लोग जो होते हैं वो कीड़े मकोड़े टाइप होते हैं, लेकिन not be touch. अगर गलती से भी किसी गरीब का टच उनको हो गया तो वो अपने you know dress वगैरह चेंज कर लेते थे, उसको फेंक देते थे। इस तरह का मिसबिहेवियर होता था, मूवी में दिखाया जाता था। तो रियलिस्टिक लाइफ में भी कुछ लोग ऐसे होते हैं जो एक पर्टिकुलर ट्राइब को इस नज़र से देखते हैं कि अगर उन्होंने उनका टच भी कर लिया तो वो पता नहीं क्या अपवित्र ही हो गए। तो इस तरह के लोगों की मेंटालिटी को जज करने के लिए बोगार्डस स्केल जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। The ratings of multiple people from one community is collected as a collective and the average of the number represent the number of social distance scale. तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों की रेटिंग्स कलेक्ट किया जाता है और उनका एवरेज निकाल के जो है एक प्रॉपर बोगार्डस स्केल की इंडिकेशंस बनाई जाती है। रेटिंग सब जो लोग जो रेटिंग देते हैं, मैं जो रेटिंग दे रही हूँ, ऐसे मेरे जैसे लोग जो हैं उनका रेटिंग्स लिया जाता है based on their questionnaire, based on their answer, और उसके ऊपर बोगार्डस स्केल के इंडिकेशंस जो है वो बनाए जाते हैं। ये प्री सेट ऑफ क्वेश्चंस, ये यही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हर एक इंडिविजुअल से। अब हम देखेंगे what are the uses of Bogardus social distance scale. Just a sec. So uses of Bogardus social distance scale, इसको तीन क्षेत्रों में बेसिकली यूज़ किया जाता है। एक रिलीजियसिटी, जैसे कि अपने को देखने को मिलता है कुछ रिलीजन के लोग पहले के ज़माने में, अभी तो खैर बहुत कम हो गया है, जो अपर कास्ट ब्राह्मण्स होते थे वो एकदम जो लोअर कास्ट लोग होते थे उनको बहुत मतलब बुरा ट्रीट किया जाता था। अगर आप लोगों ने सोशल रिफॉर्म्स पढ़े होंगे तो वहाँ पे जो अपर कास्ट ब्राह्मण्स होते थे वो लोग जो लोअर कास्ट के लोग थे उनको बहुत ज़्यादा बुरी तरह से ट्रीट करते थे। फॉर एग्जाम्पल उनके कप में चाय नहीं पीते थे, जिस कप में वो लोग आते थे उस कप में वो चाय वगैरह नहीं पीते थे, उनको बहुत अछूत वगैरह ट्रीट किया जाता था। This is not the right word but for the sake of the content I am using उस तरह का वो मतलब मिसबिहेव किया जाता था। तो बोगार्डस स्केल एक तो रिलीजियसिटी, किस तरह के रिलीजन के मामले में भेदभाव डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है इसको मेज़र करने में मदद करता है। दूसरा Socio economic status. Socio economic status बोले तो ये जो इश्क फिल्म में ये जो अंकल थे, ये जो बोलते थे हमेशा कि क्या गरीब से हाथ लग गया, क्या गरीब ने मेरे कपड़े प्रेस किए, क्या गरीब, मतलब ये गरीब लोग जो होते हैं वो कीड़े मकोड़े टाइप होते हैं, तो वो लोग गरीब लोगों को इंसान ही नहीं समझते थे, उनको कीड़े मकोड़े समझते थे। तो इस चीज़ को भी मीज़र करने के लिए जो बोगार्डस स्केल है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और तीसरा है एलाइनेशन। एलाइनेशन मतलब एलिनेटेड बिहेवियर। एलिनेटेड बिहेवियर मतलब अगर आप थोड़े अलग लोग हो, फॉर एग्जांपल जो दिव्यांग लोग हैं उनके साथ अगर आप एक एलाइनेटेड बिहेवियर करते हो, बिहेव करते हो, उनको अलग नज़र से देखते हो या उनको अरे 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 ये कौन आ गया, अरे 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 इस तरह से बिहेव करते हो, तो इस चीज़ को भी मीज़र करने में मदद करता है बोगार्डस स्केल। तो एक एलाइनेटेड बिहेवियर अगर आपका किसी के साथ होता है, किसी कम्युनिटी के लोग हो, चाहे वो किसी और कल्चर के लोग हो या चाहे वो कुछ डिफरेंट वे में किसी दिव्यांग पीपल हो, उन लोगों के साथ अगर आपका एक एलाइनेटेड बिहेवियर होता है तो उसको भी मीज़र करने में मदद करता है बोगार्डस स्केल। अब हम बात करते हैं इसका ट्रेडिशनल यूज़ कि पहले के ज़माने में ये क्यों बनाया गया था। ट्रेडिशनल इसका यूज़ किया गया था जब माइग्रेंट्स, बहुत ज़्यादा माइग्रेंट्स आए थे एक, अ, एक कंट्री से दूसरे कंट्री तक। For example this survey has been traditionally used in understanding the psychology between two or more distinct social groups. यहाँ पे जब माइग्रेशंस हुई थी बहुत भारी मात्रा में एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जो लोकल लोग थे वो आए थे, जस्ट अ सेक, तो यहाँ पे ये जो है ये स्केल यूज़ किया गया था to measure social distance matrix of communities towards other immigrating communities. जो माइग्रेंट होके दूसरे कंट्री में आ रहे हैं तो वो लोग लोकल कम्युनिटी के मेंबर्स के साथ घुल मिल पा रहे हैं या फिर लोकल कम्युनिटी के मेंबर्स ये माइग्रेंट्स के साथ किस तरह का व्यवहार कर रहे हैं, किस तरह से उनको एक्सेप्ट कर रहे हैं, किस तरह से ये एक्सेप्टेबल है, इस चीज़ को मेज़र करने के लिए बोगार्डस स्केल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल में था उस दौरान। For example, after Uh, a Bogardus scale question survey was conducted across the mainland US. The result showed that social distance between Canada immigrating to the US was the lowest. तो यहाँ पे the social distance between Hindus and Muslim was the highest. जो कनाडा से लोग आए थे यूएस में माइग्रेशन में, तो वहाँ पे मेज़र किया गया था कि यूएस के लोगों ने जो है वो, वो कनाडा के लोगों को काफ़ी हद तक एक्सेप्ट किया था और वहाँ पे जो माइग्रेंट होके आए थे यूएस पे, तो वो दोनों लोग जो है आपस में अच्छे से घुल मिल गए थे और ये एक्सेप्टेबल थे। तो इसीलिए इनका जो सोशल डिस्टेंस स्केल थे it was at the lowest level.
अब हम देखेंगे इसका मॉडर्न यूज़। जस्ट सेक अब हम देखेंगे इसका मॉडर्न यूज़। ये जो बोगार्डो स्केल है मॉडर्न टाइम्स में इसका इस्तेमाल किया जाता है। मान लीजिए, अब मैं अपना ही एग्जांपल लेती हूँ, मैं एफसीआई में जॉब करती हूँ और मैं अभी टेन्योर पे हूँ, अपने होम टाउन पे हूँ, टेन्योर पे हूँ ऑन असम, लेकिन मेरा पेरेंट्स जोन जो है वो नॉर्थ जोन है। तो जब मेरा पाँच साल के बाद मेरे को वापस जाना पड़ेगा नॉर्थ जोन, नॉर्थ जोन में किधर भी आता है दिल्ली, उसके बाद पंजाब साइड, किधर भी दे सकते हैं, तो जाना पड़ेगा। तो मैं वहाँ पे वहाँ के लोगों के साथ किस तरह से घुल मिल सकती हूँ, किधर भी मेरे को पोस्टिंग मिल सकती है, दिल्ली में, पंजाब में, राजस्थान में, किधर भी मिल सकती है। असम में नहीं मिलेगी क्योंकि मेरा असम में डेपुटेशन में हूँ। तो मैं अगर वहाँ पे मेरा ट्रांसफ़र हो जाएगा तो मैं वहाँ के एम्प्लॉयज़ के साथ किस तरह से, क्योंकि वहाँ पे दिल्ली के एम्प्लॉयज़ की अलग है खाना भी, वो लोग हमेशा रोटी ही खाते हैं, चावल कम ही खाते हैं, तो इस तरह का उन लोग का अलग है बिल्कुल, आ, सोच अलग है उनकी, कल्चर वर्किंग प्रोसेस उनका थोड़ा अलग है, तो सब कुछ अलग है। और मैं एडजस्ट कर पाती हूँ या नहीं, या वो लोग मुझे एक्सेप्ट कर पाते हैं ना, इस चीज़ को मेज़र करने के लिए भी बोगार्डो स्केल काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है मॉडर्न डे यूज़ में। जो एम्प्लॉयीज़ होते हैं जिनका उनका ट्रांसफ़र होता है, चलो गवर्नमेंट जॉब में तो फिर भी ठीक है कि हाँ you have you know a secure tenure, but private job में जहाँ पे आपको टारगेट्स मिलता है और आपको बॉस के के साथ जो है वो बहुत अच्छा करके रखना पड़ता है, तो वहाँ पे अगर आपका ट्रांसफ़र होता है, आपका अगर किसी फैमिलियर बॉस के साथ नहीं होता है, अगर एकदम स्ट्रेंजर के साथ हो जाता है खड़ूस टाइप, तब तो आपकी बैंड बजती है। तो इन सब चीज़ों को मीज़र करने के लिए, देखने के लिए बोगार्डो स्केल जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो अब बात करते हैं हम लोग हमारी कंक्लूजन की ओर कि ओवरऑल बोगार्डो स्केल जो है सोशल डिस्टेंस को मेज़र करने के लिए एक बहुत ही अच्छा टूल है, जहाँ से अपने को एक आइडिया मिल जाता है कि हाँ ऐसा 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 होने हो, होने का होता है। तो यह है हमारे वीडियो का एंड। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ नए लेक्चर्स के साथ। Thank you.